आईए सुनते हैं आज की कहानी राजा की जादूई रानी एक बार की बात है सोनपुर सामराज में राजा ब्यान राज की आक रखते थे वो बहुत अच्छे राजा थे और अपनी प्रजा का बहुत ज्यादा ध्यान रखते थे राजा ब्यान की पत्नी का नाम राणी कमला था, वो बहुत है बुद्धिमान और दयालू राणी थी राणी कमला कोई साधारन राणी नहीं थी, उनके पास कुछ जादूई शक्तियां थी जब राणी कमला बहुत छोटी थी, तब उन्होंने एक जादूई फल खा लिया था, जिसकी वज़े से उनके पास कुछ जादूई शक्तिया आ गई थी उस जादूई फल को खाने के बाद राणी के काले घने बाल लाल सुनहरे रंग में परवर्तित हो गई थे और उनकी आँखे भी गहरी हरे रंग की हो गई थी, जिसकी वज़े से वो सबसे अलग दिखती थी उन्होंने कभी भी अपनी जादूई शक्तियों का गलत तरीके से उपयोग नहीं किया था जब उन्हें लगता कि किसी को उनकी सहता की जरूत थी, तब ही वो अपनी शक्तियों का इस्तमाल किया करती थी जैसे एक बार राजा ब्यान के सामराज में बहुत ज़्यादा बाड़ा गई थी जिसकी वज़े से किसानों की सभी फसले खराब हो गई थी उनके राज में खाने की बहुत ज़्यादा कमी हो गई थी जिसकी वज़े से लोग भूके मर रहे थे और काफी ज़्यादा बीमारियां भी फैल रही थी तब राजा को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे उस वक्त राणी कमला ने अपनी जादूई शक्तियों की सहता से सभी किसानों को जादूई बीज दिये थे उन जादूई बीजों की सहता से सभी किसानों की फसले कुछी दिनों में फिर से हुआई थी उन जादूई बीजों की सहता से फसले इतनी तेजी से बढ़ रही थी कि मानों ये कभी नस्ठी नहीं हुई थी सभी किसानों के खेर फिर से पहले की तरह हरे भरे हो गए थे उनके राज में जितने भी बीमार और पीडित व्यक्ती थे तब राणी ने अपनी जादूई शक्तियों की सहता से सभी के लिए कुछ जड़ी बूटियों से अच्छी दवाईयां बनाई और सभी लोगों तक पहुँचा दी उसके बाद सभी ब्यक्ती फिर से पहले की तरह ठीक हो गए थे राणी अपनी परचा का हर वक्त भला ही करती रहती थी जिसे देखकर राजा अध्यधिक प्रसन्य होते थे परंतु राणी का एक राज था जिससे राजा पूरी तरह अंजान थे राणी हर रात अपने कक्ष से बाहर चली जाया करती थी और सुबह होने पर ही महल में वापस आया करती थी राणी ने राजा से वचन लिया था कि वो कभी भी उनसे इस बारे में सवाल नहीं करेंगे और नहीं उन्हें कभी टूकेंगे राजा के उत्सुकता दिन बदिन बढ़ती ही जा रही थी वो जानना चाहते थे के आखिर रानी रोज रात को कहां पर जाती है और उन्होंने हमसे इस बारे में कुछ भी पूछने के लिए मना क्यों किया है तब एक दिन राजा सोचते हैं कि आज तो वो रानी का पीछा करके ही रहेंगे क्योंकि उन्हें जानना था कि आखिर रानी रात को कहां पर जाती है फिर उस रात राजा सोते नहीं है और वो जैसे ही रानी को अपने कक्षे बाहर जाते हुए देखते हैं तो राजा उनका पीछा करने लगते हैं, तब राणी अपने महल से निकल कर एक जंगल के पास पहुंच जाती है, जब राणी वहाँ पर पहुंचती है, तो वो एक प्रक्ष के नीचे बैठ जाती है, जैसे जैसे रात और ज्यादा गहरी होती है, उसके कुछ समय बाद राण एक लॉमणी में बदल जाती है, जब राजा ये सब अपनी आँखों से देखते हैं, तो उन्हें यकीन नहीं होता कि उनकी सामने क्या हुआ, उनकी राणी थोड़े समय पहले एक आम इस्तरी थी, और अब वो एक लॉमणी में परवर्टित हो चुकी है, उसके बाद राज अपने असली रूप में आ जाती है, और वो फिर से महल में चली जाती है, राजा भी राणी का पीछा करते हुए वापस महल में आ जाते हैं, तब राजा से रहा नहीं जाता और वो राणी को सब सच बता देते हैं किस तरह उन्होंने राणी का पीछा किया, और उन्होंने अपनी आखों के सामने उन्हें एक लॉमनी के रूप में परवर्टित होते हुए देखा। तबरानी भहुत क्रोधित हो जाती है। फिर वो राजा से कहती है कि हमने आप से कहा थाना कि आप कभी भी हमसे इस बात पर प्रश्ण नहीं पूछेंगे। और नहीं आप कभी हमारा पीछा करेंगे। परन्तो आपने अपना वचन दोड़ा है। तब राजा कहते हैं कि हम जानते हैं कि हमने अपना वचन दोड़ा है। और हमने आपका पीछा करके बहुत गलत किया है। परंतो हमारे उत्सुकता बढ़ती ही जा रही थी, हम जानना चाहते थे कि आप रात में कहां चाहती हैं, इसलिए हमने आपका पीछा किया, परंतो आप हमारा विश्वास कीजिए, हम आपकी साहिता करना चाहते हैं, जो भी सच है, आप हमें बता सकती हैं, हम आपकी बात को ज जरूर समझेंगे तब राणी बताती है के उनहें एक जादोगर्ने श्राप दिया था और कहा था कि वो एक भयानक लॉम्णडी में परवर्तित हो जाएगी तब राजा कुछ जादूई शक्तियां उसकी वज़े से उसका जादू हमारे उपर पूरी तरह काम नहीं किया परत हम हमेशा लॉमडी बनने के वज़े केवल रात को लॉमडी में परवर्तित हो जाते हैं और सुभा पापस अपने असली रूप में आ जाते हैं तब राने आगे कहती है क हमने आपसे विवा से पहले ही कहा था कि आप हमसे कोई भी सवाल नहीं पूछेंगे और आपने वचन दिया था कि आप कभी भी जानने के कोशिश नहीं करेंगे परंतो आपने अपना वचन तोड़ा है हम पहले ही इस विवा के खिलाफ थे परंतो जब आपने हमें वचन द ही रहेंगे आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए उसके बाद राजा उस जादुगर को ढूनने के लिए अपने सैनिकों को भीच देते हैं परंत वो जादुगर उन्हें कहीं पर भी नहीं मिलता तब एक दिम्रानी कमला के महल में उनकी सबसे खास दासी उनसे मिलने आती है वो दासी रानी कमला की बहुत ही खास थी और उन्होंने बच्पन से ही रानी कमला का ध्यान रखा था तब रानी कमला कहती है के कहिए आप हमसे मिलने यहां पर क्यों आईए तब वो दासी कहती है के महरानी हम आपको एक बहुत बड़ा राज बताने आये हैं जो आपके शर राजकुमारी सुमन को देखा था वो उस जादुगर से बात कर रही थी जिसने आपको ये शराप दिया है ये बात सुनकर रानी कमला डर जाती है और उससे कहती है क्या उस जादुगर ने राजकुमारी सुमन को कोई नुकसान पहुचाया है क्या वो हमें शराप देने के बा चवरानी कमला ये बात सुनती है तो वो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है और उने बिलकुल भी यकीन नहीं होता कि उन्होंने क्या सुना है तो वो दासी से कहती है क्या आपको पता भी है कि आप किसी के उपर इलजाम लगा रही है क्या आप अपने होश में तो है तब दासी कहती है के नहीं महराने हम बिलकुल सत्य कह रहे हैं हमने राजकुमारी सुमन की बात खुद सुनी है उन्होंने ये जादुगर्ट से कहा था आपको श्राब देने के लिए और अब वो आपको मरवाना नी चाहती है हम यहाँ पर आपको आगा करने आये थे इसके बाद राणी ये सब सुनकर अचम्भित हो जाती है उन्हें यकीन नहीं हो रहा था कि उनकी बहन उनके साथ ऐसा क्यों कर रही है उसके अगले देनी राणी कमला अपनी बहन से मिलने जाती है राजा ब्यान राणी कमला को अकेली नहीं जाने देते फिर वो भी उनके साथ चले जाते हैं तब वो वहाँ पहुँचने के बाद राणी कमला के माता पिता उनका अच्छे से स्वागत करते हैं और उन्हें देखकर वो अत्यथिक प्रसंद हो जाते हैं परन्तों जब राजकुमारी सुमन राणी कमला को अपने सामने देखती है तब वो बिल्कुल भी प्रसंद नहीं होती और उनसे बिना कुछ कहे वहाँ से चली जाती है तब राणी कमला को राजकुमारी सुमन के ऐसे विवहर को देखते हुए शक होने लगता है फिर राणी कमला सोचती है कि इसका मतलब जो भी उस दासी ने कहा था वो सब सत्य ही था इसलिए राणी कमला चोकना हो जाती है और वो अपने साथ एक छोटा आइना रखने लगती है जब एक दिन राणी कमला अपने बगीचे में टहल रही थी तब वो जादुगर उनके पास आ जाता है और जोड़-जोड़ से हसने लगता है फिर वो राणी कमला से कहता है कि तुम्हारी जादुई शक्तियों की वज़े से मेरा शराप का सर अधूरा रह गया मैं तुम्हें हमेशा के लिए एक लॉम्डी में परवर्तित कर देना चाहता था परंतु तुम्हारी जादुई शक्तियों ने ही तुम्हें बचा लिया जिसकी वज़े से तुम किवल रात में एक लॉम्डी का रूब धरन कर सकती हो तब रानी पूछती है कि तुम ये सब क्यों कर रहे हो तब वो जादुगर बताता है कि ये सब उसकी बेहन के कहने पर ही कर रहा है उसके बाद जादुगर जैसे ही अपनी चड़ी की रोशनी से राजकुमारी पर प्रहार करता है उसी समय राजकुमारी अपने सामने शीशा ले आती है जिसकी वज़े से वो रोशने टक्रा कर वापस उस जादूगर से टक्रा जाती है और वो वही पर चल कर राख हो जाता है जादूगर के मरने की वज़े से रानी कमला का श्राप तूट जाता है और वो उस श्राप से मुक्त हो जाती है अब रानी कमला को पूरा यकीन हो चुका था कि जादूगर ने उनकी बेहन के कहने पर ही ऐसा किया था उसके बाद वो अपनी बेहन से मिलने उनके पास जाती है और उससे ये सब करने का कारण पूछती है तब राजकुमारी सुमर बहुत ज्यादा क्रोधित हो जाती है और कहती है कि जब से तुम्हें जादूई शक्तियां मिली हैं तुमने हर किसी को अपने वश में कर लिया था हर कोई केवल तुम्हारे ही प्रशनसा करता था कोई भी मुझसे प्यार नहीं करता था मैं भी तो इस महल की राजकुमारी थी, कोई मुझसे बात भी नहीं करना चाता था, और जब भी हम दोनों साथ में होते, तो कोई मेरी ओर देखता भी नहीं था, वो सब किवल तुम्हारी सुन्दरता और तुम्हारी बुद्यमता की ही प्रशनसा करते थे, ये सब तुमने ज जादू की वज़े से किया था, इसलिए मैंने उस जादू से तुम्हें एक लॉम्री के रूप में परिवर्टित करने को कहा था, ताकि तुम जगलों में भटक कर अपना बाकी का जीवन वितीत करो, परन्तु तुम्हारे उस जादू ही शक्तियों ने तुम्हें फिर से ब और तुम्हारे प्रजा भी तुमसे बहुत खुश थी, तो हमसे ये सब देखा नहीं गया, इसलिए हमने जादूगर से तुम्हें मारने को कहा, ताकि तुम एक ही बार में हमारे जीवन से हमेशा के लिए चली जाओ। कुछ जड़ी बूटियां या लोगों की थोड़ी बहुत साहता ही कर सकते हमारे पास उतनी जादूई शक्तियां नहीं है कि हम किसी को भी अपने वश में करके उनसे अपनी प्रशन सा करवा सके या उनसे हम अधिक प्रेम करने को कह सके ऐसा नहीं है, सभी लोग जितना प् हो जाता था कि आखिर हमारे बालों और आखों का रंग इस तरह कैसे परवर्तित हो गया। हमें आपकी बात पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। उसके बाद राजकुमारी सुमन को बहुत ज्यादा क्रोध आ जाता है और उनके पास एक फूलों का गुलदस्ता होता है जिसे उठा कर वो रानी कमला के उपर आकर्मन करने ही वाली थी कि तभी वहाँ पर राजा भ्य जान आकर राजकुमारी सुमन को ऐसा करने से रोक देते हैं। उसके पशात वहाँ पर उनके माता-पिता भी आ जाते हैं और जब वो अपनी पुत्री का ऐसा भ्यानक रूप देखते हैं तो वो कहते हैं कि हमें आपसे बिल्कुल भी ऐसी उम्मीद नहीं थी कि आप ऐसा व प्यान वापस अपने सामराज में लोट आते हैं। जब रानी कमला का शुराप तूट चुका था और उन्हें बहुत ज्यादा दुख था कि उनकी बहन ने उनके साथ ऐसा किया था। परंद उन्होंने अपनी बहन को इन सब के लिए शमा कर दिया था और रानी सुमन को भी अपने किये पर पस्तावा था। उसके बाद रानी कमला राजा प्यान के साथ अपने सामराज पर राज करती है और अपनी परजा के भले के लिए कारे करती है। वो अपना जीवन खुशी-खुशी व्यतीत करती है। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि अगर हम दू सुनों की भलाई ही करनी चाहिए और कभी भी किसी से इर्षा नहीं करनी चाहिए इस कहानी को सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाल किरपय नीचे कमेंट बॉक्स में अपने विचार साजा करें और हमें बताएं कि आपको ये कहानी कैसी लगी आपके सुझाव से हम और बहतरीन कहानिया प्रस्तोत करने का प्रयास करेंगे आप हमारे चैनल पर कौन-कौन सी कहानिया देखना चाहते हैं किरपय हमें आपके टॉपिक सुझाए और हम उन पर कहानिया त्यार करेंगे रही सदैव स्प्रिचुल टीवी के साथ और हमेशा खुश रहिए